दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आपको ऑफर्स लेना है जैसे personal loan, Credit Card, तो आपके लिए सही Account कौन सा है, zero balance, saving account, salary account, किसमें आपको जाना चाहिए। काफ़ी लोग के मन में ये डाउट रहता है, मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो में। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं पहले जीरो Balance के बारे में और सेविंग Account के बारे में और Salary Account के बारे में पहले आप थोड़ा सा अपना डाउट क्लियर कर लो। दोस्तों आप अगर किसी बैंक में चाहे सेविंग चाहे Salary चाहे आप जो है आ, आ, जीरो Balance Account open करवाते हैं तो आपको मेरा ये चार से पांच बातें याद रखना है। पहला, अगर आप जीरो Balance Account open करवाते हैं तो आप जो है उसमें अपना प्रोफाइल हिस्ट्री अच्छा बना के रखें। देखो आपका Account चाहे जीरो Balance हो, चाहे मेंटेनेंस करने वाला हो, चाहे Salary Account हो, अगर आप अच्छा प्रोफाइल हिस्ट्री बना लेते हैं तो बैंक without किसी रीजन का आपको Card और लोन दे सकता है। देखो क्या होता है जीरो Balance में, इसमें आपका बेनिफिट क्या होता है। जीरो Balance में आपका बेनिफिट ये होता है, बैलेंस मेंटेनेंस करना नहीं पड़ता है, आप उसे जीरो से स्टार्ट कर सकते हैं। और बैलेंस मेंटेनेंस वाले में क्या होता है कि आपको एक फिक्स अमाउंट जो बैंक आपको टारगेट बता दिया उतना आपको रखना पड़ेगा। और यहाँ पे जो Salary Account है उसका सिस्टम आपको पता है अलग है। तो जो तीनों Account है इसमें आपके पास अगर कोई Account है तो कोशिश करके आप जितना हो सके हाई बैलेंस मेंटेनेंस करें, ट्रांजेक्शन करें, आपको 100% सामने से ऑफर आएगा। मैं कुछ बैंकों का लिस्ट बता रहा हूँ, इसे आप नोट कर लेना। अगर आपके पास कोटक महिंद्रा बैंक का Account है, आपने अच्छा खासा बैलेंस मेंटेनेंस किया है, अगर आपको Credit Card का ऑफर नहीं आ रहा है तो आपने आधार Card को अपडेट करवा लें। जैसे कि अगर मान लें आपके रिश्तेदार कोई सिटी में रहता है या वहाँ के एरिया में अगर बैंक सर्विस अच्छी है तो वहाँ के आधार Card अपडेट करवाने से आपको Card मिल जाएगा, क्योंकि bank city by city, area by area ज़्यादा ध्यान देता है। और आपका सिविल भी थोड़ा से अच्छा बना के रखना है। और यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं, अगर आप H D F C bank, S B I bank या आपको सॉरी आप I C I C I axis bank में अगर ट्राई कर रहे हैं तो यहाँ पे आप ज़्यादा फोकस करें hdfc bank में। hdfc bank में सेम प्रोसेस, लंबा टाइम से अगर आपने मेंटेनेंस किया, ऑफर नहीं आ रहा है तो अपने आधार Card को अपडेट करवा लें किसी सिटी एरिया का, आपको ऑफर जरूर आ जाएगा। और यहाँ पे जो बैलेंस मेंटेनेंस की बात आपकी आती है, हम किसमें अपना Account ओपन करो, तो कोई भी Account हो आपको अच्छे से अपना रिकॉर्ड व्यवहार बना के रखना है।
ज़ीरो Balance में क्या होता है, कुछ सर्विसें आपको फ्री नहीं मिलती है और आपको मेंटेनेंस वाले में कुछ फ्री मिल जाती है। यही डिफरेंस है। कुछ ट्रांजैक्शन का, कुछ विड्रॉल का एक लिमिट सीमा रहता है और इसके बाद कुछ अमाउंट डिपॉजिट का, ऐसे कुछ रूल्स नियम रहते हैं। तो कोई खास डिपेंड अथवा डिफरेंस नहीं है। तो मेरे हिसाब से अगर आप पहले अपना चेक कर लो अपना Details कि आपके लिए क्या ज़रूरी है। अगर आप ओनली ऑफर लेना चाहते हैं तो आप जो है चाहे इसमें से कोई Account ओपन करवाएं, बट थोड़ा मेरा बात जो बताए इसको ध्यान में रख के चलें। दोस्तों काफ़ी लोग का Account काफ़ी ओल्ड होता है, ऑफर नहीं आता है तो वो क्या करते हैं, बैठे रहते हैं। मैंने कितनी बार वीडियो में बताया कि अपने आधार Card को अपडेट करवाओ। काफ़ी लोग सिंगल नेम का नाम लेते हैं कि भैया मेरा सिंगल नेम है और मेरा Credit Card डिक्लाइन हो जा रहा है, बैंक मुझे ऑफर नहीं दे रहा है। देखो सिंगल नेम जो होता है ये आपको सब बैंक एक्सेप्ट नहीं करता है। सिंगल मान लो जैसे कि मेरा नाम प्रदीप है तो मैं दुबे हूँ, तो मैं मेरे नाम के आगे दुबे है। अगर मेरे नाम के आगे मेरे फादर का नेम लगना चाहिए, अब ओनली मेरा नाम प्रदीप है तो इस तरीके से हमें जल्दी ऑफर नहीं आएगा। क्योंकि इसमें क्या होता है कि कभी-कभी जो सिंगल नेम का सिस्टम होता है, काफ़ी लोग का सिंगल नेम की वजह से Details मर्ज हो जाती है आपस में। इससे बैंक जो है हमेशा इस चीज़ को ज़्यादा बारीकी से देखता है। काफ़ी बोलते हैं मुझे ऑफर मिल गया, मेरा सिंगल नेम था, तो भैया सिंगल नेम की वजह से आपको बाय डिफॉल्ट मिल गया, वैसे जल्दी नहीं मिलता है। तो सिंगल नेम अगर आपका है तो आधार Card को अपडेट करवा लें। अगर आप नहीं करवाते हैं तो आज आप अच्छे से रह रहे हैं, आने वाले टाइम में आपको बहुत दिक्कत हो सकता है। दिक्कत यह हो सकता है, मान लो अगर आपके घर में ज़्यादा फैमिली है, कल मान लो अगर कोई ज़मीन या प्रॉपर्टी का लफड़ा अगर हुआ, कहीं डॉक्यूमेंट दिखाना हुआ, तो सिंगल नेम की वजह से आपको दिक्कत आ सकती है। तो सिंगल नेम आपके लिए नुकसानदायक है, इसलिए है कि इसके पीछे का मैं कहानी बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। सिर्फ इतना कहूंगा कि सिंगल नेम वाले जो है ये गलती ना करें, अपने आधार Card को अपडेट करवाएं, जहां जहां उनका Account है उसमें चेंज करवा के अपना अच्छे से मेंटेनेंस कर लें, ज़्यादा अच्छा होगा। तो जो Account है सेविंग और सैलरी और इसके बाद ज़ीरो Balance, तो इनमें से कोई Account आप ओपन कर लें, चाहे किसी भी बैंक में। ओनली एक ही बात मेरा नोट कर लेना कि आप उसमें अच्छा रिकॉर्ड बनाओ। ऐसा नहीं आपने दो चार हज़ार रुपये रख लिए, निकाल लिया, फिर कोई काम ही नहीं पड़ा, तो ये काम जरूर कर लें। और मेरा एक अलग से मैं आपको सलाह दूंगा, अगर आपको ऑफर लंबे टाइम से नहीं आया है तो अपने आधार Card को जरूर अपडेट करवा लें। Card मिल गया फिर आप चेंज करवा लें, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि bank area by area, city by city ज़्यादा ध्यान देता है। प्री अप्रूव ऑफर में बैंक कुछ नहीं देखता है, ओनली कस्टमर का डिटेल अच्छा लगा, प्रोफाइल हिस्ट्री अच्छा लगा तो दे देता है। तो आप समझ चुके होंगे, शायद आपके डाउट क्लियर हो चुके होंगे। बाकी मेरा सलाह ये है, अगर आपको ज़ीरो Balance Account ओपन करना है तो कोटक में कर लें, sbi में कर लें, और इसके बाद bank of baroda में कर लें और यूनियन bank of India में कर लें। इसमें थोड़ा पैसे कुछ लगते हैं, हज़ार पाँच सौ।
तो दिक्कत नहीं है। तो ऑफर अगर आपको ज़्यादा लेना है तो H D F C bank, I D F C first bank, I C I C bank और एक्सिस बैंक, ये चार पांच बैंक आप लिस्ट में ऐड कर लें, आपको ऑफर आने का चांस रहेगा। बट मेरी पीछे जो मैंने आपको बताया जस्ट अभी, उसे आप नोट जरूर कर लेना। तो वीडियो कैसा लगा लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।